दिखा जाए तो अंडे हमारे स्वास्त के लिए सबसे अच्छे ब्रेकफास्ट के रूप में आने जादे हैं और यही कारण है कि देज भर में दिन के फर्स्ट मील के रूप में अंडों को इस्तमाल भी किया जाता है अंडे की लोग प्रियता केवल एक उसकी आसानी से उपलब्धता और सस्ता होने का कारण ही नहीं है बलकि भूजन को पॉस्टे क तत्वों से भरबूर होने के कारण भी लोग इसे काफी पसंद करते हैं आप अंडे के साथ जितना चाहे एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं और इसे लाइट स्नाक के में भी बदल सकते हैं ब्रेकफास्ट में जादतर लोग इसे ओमलेट या उबले हुए अंडे के रूप में खाना ही पसंद करते हैं हाला कि ओमलेट सबसे हेल्दी ब्रेकफास्ट में से एक है हम अकसर अंजाने में उनसे और अधिक कैलोरी मिला देते हैं ऐसी कई ट्रिक्स हैं जिनसे जरिये आप अपने ओमलेट में से अधिक कैलोरी हटा उसे और भी टेस्टी बना सकते हैं ऐसे कुछ चीजें हैं जिनसे आपको breakfast में omelette बनाने में मदद मिलेगी और इसे आपको याद रखनी चाहिए तो अगर क्या है अगर वो चीज जो हम आपको बताते हैं दरसल इस report में हम आपको बताने जा रहे हैं कि अंडे के omelette बनाने के अनोखे तरीके क्या है दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि अंडे विटमिन में भरपूर स्रोथ के साथ जाने जाते हैं इनमें विटमिन, मिनरल और फाइवर मिलाने का सबसे उत्तम तरीका ये है कि आप इसे सबजियों के साथ मिला कर बनाए जैसे गाजर, ब्रूकली, पालक ये सबजियां इसकी पॉस्टिक्ता को बढ़ावा देती हैं आप या तो सबजियां सीधे ही omelette में डाल कर खा सकते हैं या आप अपनी पसंद की सबजियां fry कर लें और फिर omelette में से भर दें इसके अलावा अंडों में प्रोटीन भी मिला सकते हैं ये उन लोगों के लिए सर्फ्रेश्ट है जो वर्क आउट करते हैं और वजन कम करना चाहते हैं प्रोटीन वजन घटाने और मास पेसी को मजबूर देने में सहाथा हो करता है इसके अलावा आप प्रोटीन लंबे समय आपका पीट भरा रखता है यही कारण है कि ब्रेकफास्ट में अधिक पूशक तद्वकों मिलाना आपके लिए फायदे मन्द होता है क्यूरियन हेल्टेक्स के रिपॉट